आप देख रहे हो आरवं, मैं हूँ अक्ष्रतानाद गोपाल और हम दोनों वापर स्टूडियो में आये हैं, हर राज़ से एक इश्यो हम लेकर डिस्कस करेंगे, पहले करनाटका से क्या हो रहा है, उडपी से एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है, जहां पे तीन लड़किय कॉलेज में उनके क्लासमेट को रेकॉर्ड किया वाश्रूम में, और इस पे काफी स्टोरीज चल रहा है, वीडियो चल रहा है, क्या है सच और क्या है जूट, वो हम दिखाएंगे और बताएंगे आपको, वहां से हम केरला जाएंगे, एक न्यूस जो हम दोनों सुनों में देख रहे थे कि राहूल गांधी केरला गई थे, उनके treatment के लिए, medical treatment के लिए, तो आयरवेधिक treatment केरला में, जो सबसे famous center है, उसके बारे में हम बताएंगे आपको कि क्या है उसके legacy, कहां पे मिलेगा आपको और क्यों वहां पे जाने चाहिए, तमिर नाड़ू में क्या हो वहाँ पे तो काफी कॉंट्रोवर्सी हो रहा है क्योंकि कॉलिवूड जो तमिर फिल्म इंडस्ट्री है एक फिल्म एम्प्लोई यूनियन बॉडी ने यह गाइडलाइन किया कि सिर्फ तमिर आर्टिस को ऑपरचुनिटीज दो तो क्या यह एक और इंडिकेशन है तमिर क्या है वह हम आपको दिखाएंगे इस बार शुरुबात करनाटका से करें क्योंकि उडिपी से खबर बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है उसके बहुत वायरल है कि वीडियो भी कुछ लोगों ने पोस्ट किया अब पता नहीं वह वीडियो सही है नहीं है हुआ यह है कि एक बाते हो रही है क्यों लडिकियों के वीडियो बाहर कैसे आए इस केस में डेवलप्मेंट भी है पुलिस ने कुछ अरेस्ट वगरा भी किया बहुत ज्यादा हुआ लेकिन पहली चीज़ यह है कि जो भी वीडियो अब देख रहे हो ऑन-लाइन ट्विटर पे यूट्यू प डाल रहे है और इसके उपर ही काफी मतलब न्यूस चल रहा था और जो नया शब्द मेंने लर्न किया अफवा चल रहा था कि यहां पे हीडिन कैमरास तक वाश्रूम में उस वो बिलकुल गलत है तो जो भी वीडियो आप देख रहे हो सोचल मीडिया पे और जो क्लेम कर रह हैं लेकिन अब तक पुलीस ने इस्टाबिश किया कि एक भी इसके नहीं है पूरा केस क्या है मतलब यह और पॉलेटिकल टर्न क्यों ले रहे है तो इसमें अचली यही इंसिडेंट है कि एक कॉलेज ट्यूद जब वाश्रूम उसकर रही थी तीन और लड़किया जो थी उ तो उसके वीडियो थे उनके पास तो इसकी ऊपर और यह अनफोर्चनेटल शायद हम देखते हैं एजुकेशनल इंस्टूशन में होस्टल में ऐसे फॉर्म उफ रागिंग ऐसे फॉर्म बुली इस केस में इसलिए इतना ज्यादा चर्चा और बवाल हो रहा है क्योंकि कु इसी ने और इतना गंबीर और ग्रेव इश्यो को बस एक प्रैंक बोल सकते हो डिसमस कर सकते हो यहां से शुरू हुआ फिर यह आ गया कि जो विक्टिम थी वो हिंदू है और जो एक्यूस्ट है वो मुसलिम्स है तो फिर आपकी पॉलराइजेशन और कम्यूनल टार्गेट क्योंकि मुसलिम एक्यूस्ट है इसमें यह प्रैंक नहीं है आप डाउन प्ले कर रहे हो आप वाटर डाउन कर रहे हो तो इन दोनों इश्यो को लेकर इतना ज्यादा कॉंट्रुवर्सी हुआ है लेकिन फैक्स क्या है फैक्स यह है कि यह तीनों लड़कियां यह की थी यह एक प्रैंक था वो पता नहीं कि क्या मोटिव था लेकिन जो लड़कियां है जो एक्यूस्ट है उसने यही बोले है मतलब उनके स्टेट्मेंट और टेस्मेनी में बोल रहे है कि हाँ बस यह एक हामलेस प्रैंक था ओविसली इंवेस्टिगेट करना चाहिए लेकिन हिंदु मुस्लिम बहुत ज्यादा हो रहा है क्या उसका अंगल है कि क्या यह मुस्लिम लड़कियों इस विक्टम या इस लड़की को टागेट किया इसलिए क्यूंकि वो हिंदु है वो अभी तक पुलीस ने साफ बोल दिया कि इसमें कुछ कम्यूनल आंगल नहीं है बाइ विडियो को शेयर कर रहे हैं कुछ न्यूस आउटलेट भी कर रहे थे उनकी ऊपर केस्व कर रहे है तो यह है पूरा स्टोरी अबीबी इन्वेस्टि disciplines हो है इसमें जांच अभी भी हो रहा है लेकिन जो त्री तीन लड़कियां है उनको गिरफता किया था लेकिन उनको एंटिस्पेटरी बेल भी मिला दूसरी चीज जो कॉलेज अडिनिस्ट्रेशन है उनको भी बुक किया है नाशनल कमिशन फॉर विमन जो हम सब उसके बारे में चाचा कर रहे है कि वो कुछ ने करते है अक्शने लेते है इसमें फॉर चेंज बहुत प्रॉम्ट थे और खुश्बू सुंदर जो एक NCW मेंबर और BJP नेता भी है वहां पे गए थी और साफ बोल रहे थी कि देखो मैं एक BJP नेता के मुताबिक नहीं हूँ यहां पे NCW से आई हूँ तो उसने वहां पे जाकर अभी इंवेस्टिगेशन वह भी कर रहे है लेकिन उसने भी साफ साफ बोल दिया कि यह जो पूरा नरेटिव है कि हीडिन कैमरास थे वाश्रूम में बोल रहे है कि एक एजुकेशन इंस्टिउशन है यह बिल्कुल गलत है और दूसरी बात अगर कम्यूनल आंगल हम हटा भी तब यह चीज़ें कभी भी प्रांट मजाक या आम चीजों का मतलब आप क्या कहें उसको तीज करने का हिस्सा तो नहीं होना चाहिए कि आप विडियो रिकॉर्ड करें यह मतलब ऐसी चीज है ना कि आप किसी के बिल्कुल पर्सनल औ और बहुत प्राइवेट चीज को आप मजाक में रिकॉर्ड करने के लिए या फिर कामरा का रिकॉर्डिंग ओन नहीं कियो सिफ कामरा भी निकाला हो या किसी भी तरह से देखने हो यह मजाक नहीं है आपको भी समझना पड़ेगा जब आप टीनेजर हो या एक सर्टन एज में पहुँच गए हो क्या मजाक के दायरे में आता है और क्या नहीं आता है और किसी को भी उनकी बॉड़ी को लेकर और उनके प्राइवेट या ऐसे मुमेंट को लेकर आपको नहीं कुछ फील करवाना चाहिए तो स्कूल्स में बहुत कॉमन है ऐसे हरास्मेंट अकसर हम इसा ने सुना लेकिन ऐसे इंसिदेंट्स जो न्यूज में आते हैं या बाकी चीजें वो तो तता चलती है और यह जो कम्यूनल अंगल वाली बाते इसे ही लोकल नेताओं ने पिक किया है और बीजेपी इसको मतलब पूरा इतना बड़ा हो गया कि बहुत जादा प्रोटेस् में काफी डिसकस किया है कि कैसे ही साओध करनाटा काफी पोलराइस और कम्यूनल भी है तो इसके ओपर इसलिए इतना ज्यादा कॉंट्रोवर्सी और इस्यो हो रहा है क्योंकि बोल रहे है कि जो एडिनिस्ट्रेशन है कॉलेज के अडिनिस्ट्रेशन वो सब मुसलिम काफ कुछ action ने ले रहे है कुछ students के bites है जो BJP भी काफी share कर रहे है और बोल रहे है कि देखो students भी यही बोल रहे है और उस bite में actually कुछ students है जो TV9 Kannada में बात कर रहे है और बोल रहे है कि यह जो college administration ने action ने लिया इतने बड़ा और गंबीर सवाल और crime के ऊपर imposition लिखने के ल अर्चा हो रहा है तो इसकी obviously इसके ऊपर काफी सवाल उटेंगे जैसे आप बोल रहे थे कि एक बहुत grave issue है मतलब आप victim के बारे में सोचो कितना mental harassment हो रहे है उनकी साथ और जब सब इसकी बारे में बात कर रहे है सब video share कर रहे है और बोल रहे है कि यही video है वही video है अब तक successfully police the good thing is काफी sensitively investigation को carry out कर रहे है लेकिं BJP यही बोल रहे है कि इसको CBI को दे दो क्यूंकि हमको लगता है कि यह बिल्खुल conspiracy है और हमको लगता है कि जो Sidra Maya के सरकार है वो accused को shield करेंगे क्यूंकि वो Muslim है तो यह सबसे मतलब यह जो issue है इसको पूरा communalize करके इसले इतना बड़ it's snowballed essentially into this big big controversy अभी जस अंगल से यह नेता और बाकी लोग ले जाना चाहरे है या कवर करना चाहरे मतलब वो तो खेर अलगी बात है लेकिन हाँ यह दोनों ही सवाल के अंगल पर जाच होनी चाहिए कि उस लड़की को क्यों टार्गेट किया गया क्या क्या कम्यूनल अंगल को यह और दूसरी बात यह प्रैंट्क विडियो यह जो भी व話 रिद्वreciट या जो लुख यह तो नहीं हो सकता मैं नियुक्प्लिट यह मैसेज दिया जाना चाहिए उनको चाहिए कि यह नहीं है और मजा के दैर्शों पाने के शीज तो चिन ही हैं अपना इलाज करवाने क्ले महा गए हैं लेकिन जब अक्षिता से मैंने बात की कि केरला क्यूं मतलब यहां दिली में भी एम से सब्दर जंग है सारे जो बड़े वी आईपी सेलिब्रिटीज और नेता हैं यहीं जाते हैं तो अक्षिता ने मुझे जहां राहूल गांधी ट्रीटमेंट करवाने काया है उसके बारे में कुछ बढ़िया रोचक जानकारिया दी मुझे लगा कि आपके साथ भी शेयर करनी चाहिए तो राहूल गांधी को शायद कुछ नीपेन है गुटने में दर दे गुटने में दर दे तो उनका तो के लफ सब जानते है क्योंकि की वह ?बई लेकिन अभी वह actually लेक्राइक्षल में था इसलिए क्यूंकि ट्रीटमेंट के लिए और रहेंस क्यों नहीं क्यूंकि वह इविएडिक ट्रीटमेंट चूज़ किया और हम सबको पता है कि कर ला कि आयूरवедिक ट्रीटमेंट कितना popular है तो actually जो सबसे फेमय आयुर्वेधिक सेंटर है केरला में वो है आर्या वैदिया शाला और यह अचली बेस्ट है कोटकल में कोटकल मलपूरम में है तो यह बहुत फेमस है अगर आप साउत में कहीं पर जाते हो अगर आप देखोंगे मतलब एक लोकल शॉप जो भी है रीटेल आउटलिट तो हंड अगर आप देखोंगे में वोट पॉपलर आप जागा में जहां पर आईरवेधिक मेडिसिनल दवाय जो बहुत पॉपलर है वैसे बेचते हैं जैसे आप बोल रहे थे यहां का पतांजली शायद वैसे पंपेर कर सकते हैं क्योंकि जैसे हमारे घर में मेरे ग्राइडपरें सब जगह आपकी इन शॉप्स देखोगे आरे वैदेशाला का क्या इस्तेमाल करती है आप कोई चीज मैं मैं यूसने करती हूं लेकिन बहुत कोशिश की मैं कि मैं भी चावन प्रश लूँ लेकि मेरे को बिल्कुल अचाने लगता है तो मैंने कभी ने खाई थी लेकिन मेर उस समय उतना ज्यादा फेमल्स और उतना ज्यादा लोग नहीं खाते थे अभी तो पतांजली ये वो है ना उस समय तो उतना ज्यादा ब्रैंट नहीं था और मतलब अभी भी अगर अब देखो कि लाजली लोग वहीं पर जाएंगे आरे वैदेशाला को कि वो जैनुविन आयुरवेदा जैसे मानते थे ये अच्छली सेट अप हुआ 1900 में 1905 में शायद वारियर फैमिली है जो मतलब ट्रडिशनली आयुरवेदिक मेडिसन में है और थू दे यर्स 1905 से अब तक इसी फैमिली के साथ रहा है आरे वैदेशाला जो मतलब फांडर था उनके विल से प कोड़ा हुआ है और कोटकल में में सेट अप है जहां पर आयुरवेदिक ट्रीटमेंट्स वगेरा देते हैं जितने भी एल्मेंट्स के लिए या आयुरवेदिक मसाज जो सबसे पॉपिलर है वो भी कोटकल में ट्रेडिशनल वाला करते हैं और मतलब जो हमसे आप जैसे अ मुझे असा लगता है कि आयुरवेदिक सेंटर से अलोवेरा जूस आवला का जूस यह सबका बॉटल्स मैं तो आपी की तरह कुछ ने इस्तमाल करती लेकिन हां घर पर मम्मी पापा वगरा यह चीज़े उनको तो मतलब बिलीफ है कि यह सबसे प्योर है लेकिन इसले आउंडर है वो है एक बहुत बड़ा आयुरवेदिक स्कॉलर उनके नाम था वैदियर अतनम पीयस वारियर उन्हें सेट अप किया और गावर्मेंट के हेल्प के साथ और उस समय तो ब्रिटिश इंडिया था और उनको भी काफी रेकिनिशन मिला था कि यह मतलब फादर एक प्रॉफाइल मानता था तो उनको काफी फे मिला था और फिर एक स्कूल को भी सेट अप किया इसके लिए जिसके लिए इस स्कूल कोल भी सेट अप किया है जो काफी पॉपिलर है जिसे याया भी अयुर्वेधिया अभी फिर परताई प्रamıड़ इघनलिंप की यही जात तो अब यहां से हम बढ़ते हैं तमिल नाडू की तरफ जहां से फिर एक कॉंट्रोवर्सी ट्रिगर करने वाली खबर आई खबर यह है कि एक एसोसियेशन है जिसने यह तै किया है या शायद प्रपोस किया है कि तमिल इंडस्ट्री में जो कॉलिवोड है उसमें तमिल तो मेरे को पता है कि और लोग बोलेंगे कि यह तमिल सुप्रमसी के माइंसेट है लेकिन हाँ इस पे काफी कॉंट्रोवर्सी और चाचा हो रहा है यह जो बॉड़ी है यह फिल्म एम्प्लोईज बोड़ी है फेडरेशन फेफ्सी बोलते है इसको तो यह जो बॉड़ी है इसको इसका एक एक नया guideline set of guidelines release किया है जिसमें एक line what mention किया है पहले कि filmmakers को tamir artists को prominence देना है priority देना है उनको ही employee करनी चाहिए दूसरी कि जितने भी shoots है ज्यादधतर tamirnadu में भी होनी चाहिए अगर आप avoid नहीं कर सकते हो तो फिर बाहर जाओ लेकिन ज्यादता तामिरनाडू में करो यह obviously दो intention के साथ है एक tourism बढ़ सकते हो वैसे तामिरनाडू में दूसरे कि आपके तामिर आर्टिस्ट जो है उनको employment opportunities मिलेगा तो यह दो reason के वज़े से यह guidelines रिलीस हुआ है लेकिन इसकी वज़े से काफी controversy हुआ है एक जैसे आप बोल रहे थे पावन कलियान ने एक pre-release event पे बात कर रहा था उनके film bro बोलकर रिलीस होने वाला है तो उसके उपर बात कर रहा था और बोल रहा था कि देखो हमारे film में कितने लोग है यह है नौट से यह है वेस्ट से वैसा जो उरुशी रोतेला के बारे में बात कर रहा था उरुशी रोतेला नौट से है नीता लूला जो डिजाइनर है वो पाकिस्तान से इंडिया आए थी और ऐसे हमारे talent इतना ज्यादा सब जगह से लेकर इसलिए एक अच्छा फिल्म बन पाए और फिर RRR के बारे में भी बोलते है और पावन कल्यान यह बोल रहा था कि देखो हम इतना बड़ा फिल्म इसलिए कर पाते हैं क्योंकि हम inclusive है हम talent सब जगह से लेते हैं लेकिन उसी समय बोल रहे थे कि Tamil Film Industry जो है और inclusive होनी चाहिए जैसे अभी guidelines रिलीज किया है बोल रहे है कि जितने भी star wars है Tamil Film Industry में आप सब को देख कर I hope कि आप यह change करोगे क्योंकि हमको सब को लेकर ऐसे films करना चाहिए तो इसके उपर काफी controversy हुआ काफी चर्चा हुआ और Nassar आपको पता है शायद Nassar कौन है एक बहुत बड़ा actor है जो जब मैं निउस रूम में थी और जब मैं दिखाया रहे थी कि हाँ ये बाइट आये था तो सब बोल रहे थे कि हाँ बलाल दिवा की पापा तो वो है Nassar अगर आपको पता नहीं तो अगर किसी को और Nassar इतने फिर्म किया है तो मैं सोच रहे थी कौन सा दिखाओ कौन सा बूलू मैं एक मिन आ रहा था सब कोई बोड़ा था अरी बलाल देवा की पापा हाँ वही है तो Nassar अगर आपको पता नहीं वही है तो Nassar एक लेजंडरी अक्टर है अक्टर है अक्टर है तामिर सिनमा में मल्यालम में अक्ट करते है तेलुगू में कनड़ा में सब में पैन साउथ स्टार बोल सकते हो हिंदी में भी काफी किया है बहुत सारी फिल्मों में मतलब वो कुछ ना कुछ चोटे चोटे रोल के लिए दिखा है मतलब एक बहुत इंपोर्टेंट लेकिन स्मॉल पार्ट वैसा है तो उनकी वो एक्शली है जो Film Body Association है South Indian Artist Association जिसका नाम है Nadigar Sangam तो उसके हैड है और Nassar बोल रहे है कि ये बिल्कुल जूट है कि ऐसा कुछ डिरेक्टिव नहीं है कि हम सिर्फ तामिर फिल्म आर्टिस्ट को हायर करेंगे और बोल रहे है कि अगर ऐसा कुछ है अगर ऐसा इसमें कुछ सच है तो मैं भी उपोज करूँगा तो ये डिरेक्ट रेफरेंस था पावन कल्यान की स्टेट्मेंट की ऊपर लेकिन ये ही प्रॉब्लम है कि एक साइड आप पास गाइडलाइन से एक साइड नासर बोल रहे है कि ये सच नहीं है और फिर पावन कल्यान बोल रहे है कि यह बिल्कुल सही नहीं है तो इसके ओपर काफी मतलब कॉंट्रवर्सी हो रहा है लेकिन अब तक जो फेफसी है जो बॉड़ी है उसका जो गाइडलाइन्स या रूल से वो विड्डॉने किया लेकिन कितना इंपैक्ट होगा वो भी मतलब सवाल उठ रहा है और ये तो बहुत जादा मतलब अगर ऐसा कोई गाइडलाइन्स आता है हमें समझ में आता है जब कोई कहता है कि ट्रांसजेंडर अगर फिल्म में दिखाना है तो ट्रांसजेंडर को ही मतलब वो रोल दिया जाए वो इस वजह से कि वैसी हमेशा transgender को जिस तरह से इस cinema में represent किया गया, वो बहुती ज़्यादा derogatory था, अब जब आप जगा दे रहे हो तो वाकई उन लोगों को जो स कम्यूनिटी से आते हैं, लेकिन क्या Tamil cinema में ऐसा है कि Tamilians को जगा ही नहीं मिल रही, या उनको उत्ती प्रियो पर डिफेंट कर चुकी हूँ कि जब तक मतलब ये language का problem है या कुछ भी है, मैंने explain करने के लिए कोशिश की, लेकिन ये जो step है मेरे को लगता है कि बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैं भी मांती हूँ कि आपको inclusive होनी चाहिए, कि अगर talent कहीं और पे है, तो लेकर आ जाओ, जैस कि ये जो South और Bollywood mix है, वो अच्छा है, पैन इंडिया है, तो इसके बीच में अगर आप ऐसे एक डिरेजनल लेवल पर लडने लग गए हो आप ता, और रीजनल क्या है, वो lines भी blur हो रहा है, जो अच्छा है, क्योंकि जब पहले बोलते थे National Cinema Bollywood है, Regional Cinema ये सब है, लाइज तो वो भी change हो रहा है, वो lines blur हो रहा है जो अच्छा है, सब फिल्म इंडस्ट्री के लिए, लेकिन अभी ऐसे डिरेक्टिव के साथ, दो चीज होता है, एक आप थोड़ा आइसलेट कर रहे हो इस फिल्म इंडस्ट्री को सब बाकी फिल्म इंडस्ट्री से, दूसरी कि आप ठाकूर ने भी बात कर रहे थे, और बोल रहे थे, कि जितना innovation south industries, film industries में है, जितना technology use करते है, कहीं और नहीं use करते है, और वो इसलिए है क्योंकि हम इंडिया से पूरा talent लेकर वहाँ पे काम करते है, उनको jobs को क्या होगा, तो यह सब मेरे को लगता है कि actually negative impact होगा, और जित आपकी क्या राय है, तो मतलब अगर यह होता है, जो अब तक मेरे को पता नहीं कि कितना ज्यादे इंप्लिमेंट होगा, यह तोड़ा सा negative impact हो सकता है, कोलिवूड पे मेरे को लगता है, आप लोग क्या सोचते है, आपकी क्या राय है, आप हमें कॉमेंट में बताएगा, क् यह बड़ा ही debatable issue है, सब की राय इस पर अलग-अलग हो सकती है, और हम बढ़ते हैं आंद्रा और तिलंगाना की तरफ, जहां पर वैसी ही बाड आई है, जैसा कुछ आप नाशनल कापिटल दिल्ली और यूप और बाकी जगहों की तस्वीरे देख रहे हैं, लेकिन उस पर अधियर उतनी बात नहीं हो रही, वजह आपको भी पता हैं, हमें भी बता हैं, कितनी बार बता चुके हैं, तो गोदावरी नदी में पानी बढ़ गया है, उसका लेवल इंक्रीज हुआ है. हर जगह में, पूरे देश में अभी रिवर्स आर इंस पेट, जैसे हम बोलते हैं, लेकिन तैलंगाना में, पहले तो जुलाए मैने जब शुरू हुआ, मेरे जितने भी रेलेटिब से हैं, हाइदरबाद में सब मेरे को मेसेज कर रहे थे, जब ये दिल्ली में इतना बारिश हुआ है तैलंगाना में, कि कभी उतना ज्यादा नहीं हुआ है पहले, और काफी डिस्ट्रिक्स जिसमें बहुत खराब सा हालत है, मुलुगू है, हनमकॉंडा, वारंगल, ये सब जगह में काफी मतलब, काफी डायर सिचुएशन है, क्यूंकि इतना ज्यादा रेक जगल जो है, पूरा कट-off हुआ है, तो NDRF Teams वहां पे है, अभी Rescue Operations हो रहा है, अभी कुछ एक दिन के लिए बारिश नहीं हुआ है, so fingers crossed, अभी कि इसके बाद कुछ समय के लिए बारिश नहीं है, लेकिन अभी भी Med Department Red Alert रख लिया है कुछ जगल के लिए, और ये ख़बर हम अभी मीडिया का फोकस यहीं, जो उनके लिए easily accessible areas होते हैं वहीं पर होता है, और जादा कोई बात नहीं करता, और तेलंगाना से जो वीडियो जो तस्वीरे मैंने देखी वो तो उतनी ही डरावनी है जितनी हिमाचल से आई हुई हुई बिल्कुल, अगर आप देखो कि एक जहां पर मतलब आपके पूरे डैम अर्मोस्स बॉस्ट हुआ है, दूसरा है एक बहुत बड़ा सांप जो निकला है एक घर के बाहर से, एक वेल बीच हुआ है अंधर में, और वो बेबी वेल थी ना, बहुत बड़ा वाला, सबसे बिगिस्ट वेल बट इस यंग वन, तो बीच्ट था, मर गया, तो काफी मतलब वीडियो आ रहा है, मतलब वेहिकल्स जो है, पूरा ड्राउन करके वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन भी चल रहा है, क्योंकि लोगों को मतलब वाहर आने के लिए मुश्किल दिकत हो रहा है, तो काफी गंबीर हालाद है वहां पर, अ ऐसे ऐसे शब बोली है, लग रहा है कि आज अक्षिता ही सारी हिंदी न्यूस कवर करके आई है, हम उमीद करते हैं कि जल्द राहत मिले और आपको भी ऐसे ही हम वहां के अपडेट्स इसी तरह देते रहें, जो शायद आपको मेंस्ट्रीम मीडिया में नहीं मिले, हम पिछ जला रहे हैं, पहला कॉमेंट जो मुझे देखा वो बंधना अगरवाल का है, उन्होंने लिखा की, इंट्रेस्टिंग प्रगम, अन इंपॉर्टेंट पॉंट्ट पॉंट्ट विलेशिंग आप अगर मलेशिया के बारे में बात करते हैं, तो हमेशा बोलते है कि इतना हिं पॉंट्टेंपल्स कैसे है, चोला उस वहां पर गए थे, यह सब चोला उक्युपएट था, और यह जो इडली अभी हम झाते हैं, जो स्टीम होती है, और रात भर उसको की इंफुएंस हो सकता है, क्योंकि जो प्रफेसर मालक्षमी भी बोल रही थी, कि इडली इसको उतना तो यह एक है, इटिंग वाइट राइस इस लेतिस फिनोमनों, हिल्स वे सेल्फ सफिशिएंट वन दे इस तो कंजूम मिलिट अन मेज, प्रोजेक्ट मैनेजर 6423 ने बोला था, तो उनकी कॉमेंट मिलिट और मेज के उपर मेरे को इंट्रेस्टिंग लगा क्योंकि अभी इ तो एक इंपॉर्टन कॉमेंट यह भी है, और मैंने यह भी देखा जब करनाट का गई थी महां पर रागी मुद्दे मील, वो मिलिट का लेकिन अभी हमारी एक डॉक्यमेंट्री रिलीज हुई है, आप देख सकते हैं यूट्योब पर पेपासा, जब हम वो शूट करने यह भी थी, वहां चावल है ही नहीं, चावल का कंसेट ही नहीं है वहां पर जो पाकिस्तान बॉर्डर से 8-10 किलोमीटर दूर वहां के गाओं पढ़ते हैं, और वो गाओं में मतलब बो लोग नॉर्मली चावल खाते ही नहीं है, वाजवे की तो मतलब आप सौट देखोग जो प्रोडूस्ट राइस है उस पे भी फोकस है, बहुत मोटे होते है ना वहां के चावल खोड़े है एक वर्जन है जो बहुत मोटे है, जो रेड राइस जैसा भी है, जो काफी मतलब कुक करना चाहिए, लेकिन हाँ चावल डिफेर्ट वराइटीस है वहां पे लोकली प टीम प्लीज इंवल्वर मोरे नारवम और अधर शोज आस विल, कैसा लागा था आपको मालक्षमी माम से बात करके, बहुत अच्छा अपना मिल गया ठाइब का फील, हम तो तो बात कर रहते पुरे समय, लेकिन काफी समय मैंने वेस्ट किया मैंने शो जब देखी थी कि मैं हम चार लोग ही दिखे लेकिन महालक्षमी माम के साथ तीन गेस्ट और आए थे और कैमरे के पीछे तीन लोग और थे तो अविसली जब कैमरा बंद गुए उसके पाद हम अच्छी चाने पे तूटे जब तक कैमरा शुरू था हम तो बस थोड़ा बहुत चख रह थे और आ तो सब आये थे उसके बाद उसके बाद हमने सिफ भर के खाया ही जैसे अक्षटा ने शो के बीच में बताया है एक कॉमेंट वैसे तो है अशी जातोर के कि सौरब एक अक्षटा दिन वे सिंगल मिनिट लूप अच्छा खाना खाते रहना चाहिए और इसके बहुत सारे ऐस हम यहां से बाहर जाएंगे और आपको साओट इंडिया के कल्चर के बारे में बहां की चीजों के बारे में बताएंगे और जब तक नहीं जा पा रहे हैं तो यहां से बैटके हर हमते जैसे यह एपिसोड रिकॉर्ड किया वैसे ही करेंगे श्याह्य भाया है परेटी एंडिया इंडिया क्लूदी नुर्णी नुद्राइधानीज नुदेलिप्लीन विजिव एथे त्रॉणियोंगर मौनुटी नुदी नुद्टीरी नुद्टीरी आड़ोजला का भीयर लगैल लिए का लाक मानभी इंड्रेक्ड़ति. करेगा क्या दूआ मागी अला अगर आपाने थे तो अजय तो कि मैं लोगो सुबे से साम तक और कुछ चंता हो ना व लेकन पानी की सबसे पहले चंता है कि घर में पानी लाना है नीव चार गेडा पच गेडा छे गेडा करे जाओ मैं सी साल की मा नेव साल की है यह मठका वर चल रही है खारों पाने ही बेगोदा पीगी नीचे फ्रेकिंग गोड़ी बाड़े हाई-लेवल की केमिकल्स नालते है नात एक्दम ब्राउन हो एं लोगों उस पानी की वैसे कमाने वाला एक और पाने पीने वाले दस यह मजबूरी उकाम कर रहे हो और पाने आस पास में लजदी कि में कहीं नीचे पढ़ना चाहती जी पढ़ना बहुत चाहती जी स्कूल छोड़ जी पानी से यह सब जो बाहर उठाने से उसका बच्चा गिर गया इसके बापने इसको सिखाया क्या है क्या पानी नहीं दस सकते तान तलया जाविदा कुआरे जन घर के सो आनन्द हो